दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे Sodium test के बारे में। Sodium test दोस्तों के एफ टी टेस्ट यानी किडनी फंक्शन टेस्ट का हिस्सा होता है। हमारी बॉडी के अंदर Sodium के लेवल का पता लगाने के लिए इस टेस्ट को कराया जाता है। यह एक इलेक्ट्रोलाइट भी होता है जो हमारी मसल्स और वेंस को ठीक से काम करने में उनकी हेल्प करता है। हमारी बॉडी में नमक खाने से Sodium का निर्माण होता है। ज़्यादा नमक की मात्रा इस्तेमाल करने से हमारी बॉडी के अंदर Sodium का लेवल बढ़ जाता है और किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम इसके बढ़ने से आ सकती हैं। कई बार किडनी में किसी इन्फेक्शन की वजह से जो हमारी किडनियाँ हैं, वह Sodium के बढ़े हुए लेवल को फ़िल्टर नहीं कर पाती, जिस वजह से यह हमारी किडनियों के अंदर जमा होता रहता है और हमारी किडनी के अंदर कुछ कॉम्प्लिकेशंस होने लगते हैं, जिस वजह से किडनी प्रॉपर ठीक से काम नहीं करती और जो हमारे मिनरल होते हैं वह हमारे खून के अंदर जमने स्टार्ट हो जाते हैं, जिस वजह से कई बार हाइपरनेट्रोमिया नामक कंडीशन पैदा हो जाती है। दोस्तों, इस कंडीशन में उल्टी आना, दस्त लगना और हाई ब्लड प्रेशर जैसे लक्षण दिखाई दे सकते हैं। दोस्तों, Sodium की जो नॉर्मल वैल्यू होती है दोस्तों, वह 135 से लेकर 148 मिलीमोल पर लीटर तक होनी चाहिए। अब बात करेंगे अगर हमारी बॉडी के अंदर Sodium का लेवल कम हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या-क्या लक्षण दिखाई दे सकते हैं। दोस्तों, अगर ब्लड में Sodium का लेवल कम हो जाता है तो इससे हाइपोनेट्रीमिया नामक कंडीशन पैदा हो जाती है, जिस वजह से सर में दर्द रहना, बहुत ज़्यादा घबराहट होना, उल्टी लगना, एनर्जी की कमी होना और चिड़चिड़ापन रहना हाइपोनेट्रीमिया के लक्षण हो सकते हैं। ये Sodium की कमी से दोस्तों दिमाग पर भी असर पड़ता है, जिससे हम दिमाग कमज़ोर हो जाता है और भूलने की बीमारी भी हो सकती है। बहुत जल्दी कुछ बातें व्यक्ति भूलने लगता है। जिस तरह Sodium के लेवल का कम होना कई खतरनाक बीमारियों के संकेत हो सकता है, उसी तरह अगर दोस्तों हमारी बॉडी के अंदर Sodium का लेवल बढ़ जाता है तो उसकी वजह से भी कई बीमारियां होने के खतरे बढ़ जाते हैं। इसके बढ़े हुए Sodium के दोस्तों क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं? शरीर में सूजन आना दोस्तों बढ़े हुए Sodium का लक्षण हो सकता है। बार-बार सर का दर्द करना, हल्का हल्का दर्द रहना जैसे हर टाइम सर में, हड्डियों में से आवाज़ आना दोस्तों, जैसे हमारे हड्डी जोड़ में आवाज़ करने लगते हैं, बार बार पेशाब लगना दोस्तों, इस तरह के दोस्तों लक्षण दिखाई दे सकते हैं बढ़े हुए Sodium के। अब जानेंगे दोस्तों हम अपनी बॉडी के अंदर बढ़े हुए Sodium के लेवल को कैसे कंट्रोल व कम कर सकते हैं। दोस्तों अपने भोजन में स्वाद अनुसार ही नमक का इस्तेमाल करें और नमकीन स्नैक्स कम से कम खाएं। दही वगैरह में भी दोस्तों नमक का इस्तेमाल न करें और जो बाहर की चीज़ें होगी दोस्तों, तली हुई फास्ट फूड, उन चीज़ों का भी परहेज़ करें दोस्तों, कम से कम खाएं और अगर ना भी खाओगे तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों बढ़े हुए Sodium के अंदर। इसके अलावा दोस्तों पापड़ वगैरह या चटनी वगैरह का इस्तेमाल भी ना करें दोस्तों। अब जानेंगे दोस्तों हम अपनी बॉडी के अंदर Sodium के लेवल को कंट्रोल करने के लिए हमें दिन भर में कितना नमक इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों इसकी मात्रा एज के हिसाब से होती है, जैसे कि एक साल तक एक ग्राम नमक का इस्तेमाल करना चाहिए और एक से तीन साल की एज तक दिन भर में दो ग्राम तक नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं और चार साल से छः साल तक की एज में दोस्तों तीन ग्राम नमक का इस्तेमाल अपने दिन भर की खाने के अंदर कर सकते हैं और चा सात से दस साल की एज में दोस्तों चार ग्राम और ग्यारह साल या फिर इससे ऊपर की एज में दोस्तों अपने दिन भर की डाइट के अंदर पाँच ग्राम तक नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। इसका ज़्यादा इस्तेमाल भी हानिकारक हो सकता है दोस्तों और इसका कम इस्तेमाल से भी कई सारी परेशानियां खड़ी हो सकती हैं दोस्तों। इसलिए अपनी बॉडी में Sodium के लेवल को कंट्रोल रखने के लिए या जो नॉर्मल वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग ही बनाए रखने के लिए नियम अनुसार ही दोस्तों नमक का इस्तेमाल करें। अगर आपको दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगती हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें दोस्तों, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।